गुड मॉनिंग शुडेंस आसा करती हों सब बहुत अच्छी से होंगे स्वस्त होंगे जैसा कि हम चैप्टर 15 पढ़ा थे बच्चो अवर अर्थ है तो 40 चैप्टर को आज हम आगे स्टडी करती हैं ठीक है हमको पढ़ना है S.O.M.E.S.M.M.O.U.N.T.A.I.N.S.M.T.A.I.S.M.T.A.R.E.R.V.E.R.Y.V.E.R.Y.H.I.G.H.I.T.E.Y.D.A.R.E.R.A.L.W.A.Y.S. S.O.B.E.R.E.D.A.V.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R से होते हैं they are always covered with snow और वे हमेशा बर्फ से क्या रहते हैं धाके रहते हैं IT e it I as e c double o l e r cooler o en on h i double l s hills and de end mu & t a i n s mountains t han then in in Что the PL A i n s Talkes一點на m a and y many f r u IT fruit T R double is trees L I K E like A double P L E S apples C H E double R I E S cherries P L U M S plums A and D and P E A C H E S Pits G R O W Grow O N On H I W L S Hills A and D and M O U N T A I N S mountains ठीका तो देखिए कुछ जो mountains होते हैं परवत होते हैं वो बहुत ही उचे होते हैं और यहां हमेशा वर्पसे ढगे होते हैं देखिए आप लेकल राइट सेट में देख सकते हैं बच्चों स्रोग कवर्ड mountains इस प्रकार से जो mountains होता है उसमें बर्फ हमेशा ही क्या रहता है ढगा रहता है इट इस cooler on hills and mountains than in the plains और यह जो mountains छेट रहते हैं प्लेंस मतलब समतली मैदानों की अपेक्चा यह बहुत ही cooler मतलब cool बहुत ज्यादा ठंडे होते हैं क्योंकि वहां हमेशा बर्फ गिरता रहता है और वो हमेशा बर्फ से ढगे रहते हैं इसी कारण वह एरिया वह छेत्रा क्या होता है ठंडा होता है मैनी fruits ट्रीस लाइक एपल्स चेरी स्प्रम्स पीश गो ओन हील्स और माउंटेंस देखें और यहां मतलब माउंटेंस एरिया में कौन-कौन से फल्स हुगाया जाते हैं एपल्स चेरी मतलब चे होते हैं यहां माउंटेंस और हील्स मतलब पहाड़े और परवती छेत्रों में जादा करके उगाया जाते हैं ठीक है mo1-n-p-a-i-n-s mountains is is c handled called a wwe v-a- double-l-e-y valley m-a-n-y blond कि पी ख आप λय व archली ओर ये प्यों फ्य एडर तीज क वह बर डिय य ईसवेलี้ म ब्लु टूख लो खु एडर रस फ्लो टो ड्र ऐ ट annex ग्रीन, P-L-A-N-T-S, प्लांट्स, A-N-D and A-N-I-M-A-L-S, एनिमल्स, ठीक है, देखें, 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 वेली में घाटी, बिट्वीन, मतलब बीच में, लेंद मतलब भूमी, हाई हिल्स, हाना, उचे-उचे, पहाड और परवत, तो देखें, यहाँ एक पिक्चर दिया गया है, बच्चों, वेली, वेली देट में सोता है, घाटी, तो यहाँ पर बूला जा रहा है, कि यह पहाड और परवत के बीच में, जो लेंड बसता है, हाना, वो क्या कहलाता है, वेली, मतलब घाटी कहलाता है, मेनी पीपल लिव इन वेली, और कई लोग जो होते हैं, बच्चों, इस वेली, मतलब घाटी में रहते हैं, वेली लोक्स, ब्यूटिफूल, वीद, फ्लावर्स, ग्रीन प्लांट्स, एंड अनिमल्स, देखें, ब्यूटिफूल, मीज सुन्दर, अनिमल्स, जानवर, फ्ला फ्लावर्स, कॉत, ही ब्यूटिफूल, मतलब सुन्दर दिखाई देती हैं, ठीक है, अब चलती हैं, डेस, मांनस, एंड वीद, देखें, जानवर्स, एंड वीद, वेली य। ब्यूटिप के वीक, डेस, मांज, एंड वीक देखे, दे मिस देन, मंस मिस मैंना, एंड वीक मिस होता है शब्ता हाँ O, U, R अवर, T, SORRY E, A, R, T, H, Earth, R, E, B, O, L, V, E, S, Revolves, A, R, O, U, and D, Around, T, H, E, S, U, and, Sun अवर, Earth, Revolves, Around, The Sun, देखे, जो हमारी प्रिथ्वी है हाना, Earth तो हमारी प्रीथ्वी सूर्य के चारों तरफ हाना यह सूर्य है और प्रीथ्वी है उसके क्या करती है चारों और ऐसे रिवॉल्स मतलब चक्कर लगाती है प्रीथी सूर्य प्रीथी तेश निए इस इस अने ब्हुंन र एगी व लुट यो अन रिवला इन in 365 DA5S' A&D and 6 HOURS hours S O SO W E V S A Y C O N E 1 Y E A R E R O N ON TH E A R TH EARTH IS IS OF 365 DAYS-1 Y E A R E R I S is F U R TH E R FURTHER D I V I D E D DIVED INTO INTO 12 MON THS MONTHS देखें तो जो हमारी प्रीथवी है अना आर्थ है सूर्य के क्या करती है एराउंड मतलब 4 और चक्कर लगाती है घूमती है it completes its one revolution in 365 days and a 6 hour और यह अपना one revolution एक चक्कर कितने दिनों में पूरा करती है 365 मतलब 365 दिन और 6 घंटों में complete मतलब पूरा करती है अपना एक चक्कर so we say so we say one year on the earth is of 365 days देखें तो हम कह सकते हैं कि one year one year मतलब एक साल एक साल में कितने दिन होते हैं बच्चों 365 दिन हा ना 365 days और one year is further divided into 12 months और हम जो years होता है साल होता है उसको किस में divide करते हैं किस में बाढ़ते हैं months महिनी में हा ना कौन-कौन से महिने होते हैं January February जो यहां नीचे दिया गया है टी एच इस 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 ट्वेल्व एम ओ एन टी एच एस मांस अ ए आर ए आर ए न एम इडी नेम्ड ए एस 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 एफ ओडवल एल ओ डव्डू एस फोलोस इस ट्वेल्व मांस आ नेम्ड एस फोलोस देखे और वी ट्वेल्व मंस बारह महिने कौन-कौन से हैं बच्चों जे ए एन यू ए आर वाई जैन्वरी एफ इबी आर यू ए आर वाई फेवरी एम ए आर सी एच मार्च ए पी आर आई एल अप्रेल एम ए वाई में जे यू ए जून जे यू एल वाई जुलाई ए यू जी यू एस टी अगस्त से पी टी एम बी ए आर सेप्टेमबर ओ सी टी ओ वी ए आर अक्टूबर एन ओ बी ए एम बी ए आर नमवंबर डी ए सी एम बी ए आर दिशंबर तो ट्वेल्व मंस कौन-कौन से हैं बच्चों जन्वरी फेवरी मार्च नमबर डीसंबर यह क्या है ट्वेल्व मंस है और ट्वेल्व मंस देट मीस वन इयर हा ना एक साल और वन इयर में कितने डेश होती हैं 365 365 तीन सो पैंसर दिन ठीक है यह कलेंडर दिया गया है इस प्रकार से आता है O-N-E-1-W-E-K-W-E-K-W-I-S-E-S-M-A-D-E-M-E-D-U-P-O-F-O-F-E-V-E-N-7-D-A-Y-S-D-A-Y-S-D-E-S-L-E-A-R-N-Learner-D-H-E-D-A-N-A-M-E-S-N-E-O-F-O-F-E-H-E-D-A-S-E-V-E-N-7-D-A-Y-S-D-A-Y-S-D-E-S-M-O-N D.A.Y. Monday, T.U.E.S.D.A.Y. Tuesday, W.E.D.N.E.S.D.A.Y. Wednesday, T.H.U.R.S.D.A.Y. Thursday, F.R.I.D.A.Y. Friday, S.U.S.A.T.U.R.D.A.Y. Saturday, S.U.N.D.A.Y. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday में सोम वार, Tuesday, मंगल वार, Wednesday, बूदवार, Thursday, गुरुवार, Friday, शुक्तवार, Saturday, शनिवार, एंड़ा, Sunday, रवीवार हा न? One week, तो एक शप्ता हमें कितने दिन होते हैं, बच्चों? Seven days, ठीक है? One on, W, H, I, C, H, which, D, A, Y, Day, I, S, E, S, Y, O, U, R, Y, O, S, C, H, O, L, School, O, F, Off, on which day is your School Off? देखें, कौन से दिन आपका School Off रहता है, बंद रहता है, तो देखें, वैच्चों नॉर्मली सी बात है, जो School सोते हैं, वेक बंद रहते हैं, संडे हो हा न? S, U, N, D, A, Y, Sunday I am in, W, H, I, C, H, which, M, O, N, T, H, Month, D, O, E, S, Does, Y, O, U, R, Your, B, I, R, T, H, D, A, Y, Birthday, F, A, L, Fall In which month does your birthday fall? आपका जो birthday है, जन्मदीन है, किस महिनी में आता है, ठीक है, उस months को यहाँ आपको mention करना है T, H, I, S, This, Y, E, A, R, Year, O, N, On, W, H, I, C, H, Which, D, A, Y, Day, I, S, Is, Y, O, U, R, Your, B, I, R, T, H, D, A, Y, Birthday इस साल है, इस साल आपका जन्मदीन किस दीन है, उसको लिखना है, क्लियर, तो यह था बच्चों हमारा अवर अर्थ कंप्लीड आसा करते हैं, हमने इतना पढ़ा बच्चों आप लोगों को समझ में आया होगा, आप लोगों को स्पैलिंग करके, रिट करना है, वेस की फि आपका